नमस्कार दस्तों, मैं उमेश शर्मा, चार्ट अनेलिसीस टेनल पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में हम बात करेंगे टाइम फ्रेम कॉंबिनेशन के बारे में कि time frame analysis करके आप किस तरीके से अपने technical analysis में सुधार करके अपने trading में अपने regular profit generate कर सकते हैं time frame analysis सीखना काफी जादा जOS हो जाता है जब हम technical analysis कर रहे होते हैं और time frame analysis क्या होती है, किस तरीके से किय जाती है, उसके क्या benefits होते है कैसे हमें trade बनाना है वो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो आज की काफी special है शुरू से लेके आखिर तक जूड देखिएगा चैनल को subscribe नहीं करें तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा तो अब मैं time frame analysis के बारे में बताने से पहले आपको बताना चाता हूँ time frame के बारे में कि time frame होता क्या है time frame किस तरीके से लिया जाता है chart पे time frame को किस तरीके से देखा जाता है और इसकी analysis क्या होती है तो बारी-बारी से एक-एक चीजे मैं cover करूँगा तो पहले लेके जाऊंगा मैं chart पे और chart पे ही आपको मैं समझाना चाऊंगा तो chart पे जाते हैं दोस्तों और chart पे अगर आप देखेंगे तो हम जब भी chart analysis करते हैं chart analysis करने के लिए हमें सबसे पहले क्या देखना होता है पहले हमें stock का selection करना होता है और उसके बाद हाला कि जब हम stock का chart लगाते हैं या फिर index का chart लगाते हैं तो उसके बाद हमें time frame देखना पड़ता है कि कौन से time frame में किस किस तरीके के patterns बन रहे हैं और क्या analysis हम कर सकते हैं तो बहुत ही simple तरीका है वो मैं आपको समझाना चाहूँगा वो कैसे समझना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ जैसे एक example के तोर पे हमने क्या कर रहा है यहाँ पे nifty का chart देखा अब मेरे सामने nifty का chart आ चुका है 17,026 के असपर की closing है और मैं क्या करता हूँ चार्ट देखने से पहले मैं क्या करूँगा पहले मैं देखने की pattern कौन से time frame बे बन रहा है पहले हमने stock या index को select करा उसके बाद हम देखते हैं कि time frame time frame क्या रख सकते हैं इसमें अब ज़्यादा तर लोग क्या करते हैं ज़्यादा तर कि अगर मैं बात करू most of the technical analyst 5 minute का chart देखते हैं 5 minute का chart कौन देखता है पहले उसके बारे बात करता हूँ 5 minute का chart वो लोग देखते हैं जो उनको लगाता trade बनाने है उनको लगता है कि मेरा कोई न कोई trade फसा होना चाहिए मैं खाली बैठना नहीं जही हूँ तो वो क्या करते हैं वो 5 minute का chart के analysis करते हैं अब 5 minute का chart होता क्या है उसके बारे मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहँगा क्योंकि इसके उपर काफी सारे calls, queries काफी जादा हमें whatsapp पे या फिर comment box में मिलती है तो मैं आपको बताना चाहँगा कि 5 minute का chart analysis यानि कि 5 minute का time frame क्या होता है, किस तरीके से देखते हैं देखें अगर आप देखेंगे तो 5 minutes में ये एक दिन की candles है आप देख रहे हैं, count कर रहे हैं ये पूरे एक दिन की candles है अगर आप count करेंगे तो आप देखेंगे कि हर 5 minute में एक नएक candle आपको देखने को मिलेगी हर 5 minute में आपको एक candle देखने को मिलेगी example के तोर पे market की opening time 9.15 है तो 9.20 पे क्या होगा एक और candle आपको देखने को मिलेगी यानि कि 9.15 से 9.20 तक एक candle होगी फिर 9.20 से 9.25 तके candle होगी फिर 9.25 से 9.30 पे फिर एक candle होगी यानि कि 15 minute के चार्ट यानि कि 15 minute में ही आपको 3 candles देखने को मिलेगी क्योंकि आप क्या करने है अब 5 minute का चार्ट देख रहे है symbol है और वैसे अगर आप 10 minute का चार्ट देखेंगे तो क्या होगा कि हर 10 minute पे candle बनेगी यानि कि 9.15 से 9.25 9.25 से 9.35 इसी तरीके से 15 minute का चार्ट देखेंगे तो वही 9.15 से 9.30, 9.30 से 9.45, 9.45 से 10 यानि कि 7.9 से 10 होगी कि बीचवाँ को 3 candles देखने को मिल जाएगी अब कई लोगों की queries ये रहती है वो कहते हैं यार हर candle हर टाइम फ्रेम में candle अलग क्यों बनती है बहुत सीधा अंसर है इसका दोस्तों वो ये है कि हर टाइम फ्रेम में अलग candle इसलिए बनती है, example का तौर पे 5 minute के चार्ट पे आप देख रहे हैं last candle बुलिश है अगर वही मैं अगर इसे 10 minute का चार्ट या फिर 15 minute का चार्ट करूँगा तो last candle भी आपको बुलिश देखेंगे बट इसकी जो एक तरीके से आपके देखेंगे इसकी formation अलग है अगर वही पे अगर आप 5 minute का चार्ट देखते हैं वह क्यों होते है क्या reason है उसका बहुत इंपल है क्योंकि closing basis देखा जाता है इसका 9.15 से 9.20 की एक candle है तो 9.15 पे start होई और 9.20 पे close होई वही पे 15 minute का चार्ट देखते हैं तो 9.15 पे start होगी वही 9.30 पे close होगी तो 9.15 से 9.30 के बीच में जो फरक आएगा candle में क्यों हाई क्या लगा, low क्या लगा, open क्या था, close क्या था उसकी वज़े से candle बड़ी या छोटी बुलिश ये वीरिश बन सकती है उसकी formation 5 minute की candle से अलग हो सकती है तो वही आपकों समझना पड़ेगा वही हम 30 minute का चार्ट देखते है अवर्ली चार्ट देखते है, तो एक घंटे में जो हो चुका है, अगर आप अवर्ली चार्ट देए एक घंटे के, यानि कि low अगर बनाया है किसी candle ने, example के तोर पे 750 रुपेगा और high बना दिया उसने 75 रुपेगा, तो ये candle को जिस तरीके से दिखाई देगी, वही हम अगर आप डेली का चार्ट देखेंगे, तो 750 रुपेगा और 770 का high बना तो वो कुछ इस तरीके की आपको दिखाई देगी, तो दोनों candle में size का formation, size का अंतर क्यो है, क्योंकि इसकी closing matter करती है, ये आज open होके, साड़े 3 बजे close हो 9.15 पे start होके, साड़े 3 बजे close हो, क्योंकि डेली की candle है वहीं पर आगर आप देखेंगे, अवर्ली पे candle, तो वो एक घंडे में जो changes होते हैं, वो यहाँ पर show करता है, इसी वज़े से bullish अब यह तो basic चीज़े होगे, जो मैंने आपको सिखाई है, बट यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और सिखाना चाहता हूँ, वो यह है, कि हम time frame को किस तरीके से use कर सकते हैं, use करना, यानि कि उसके analysis करना भी दोस्तो एक कला है, इसको आपको आना चाहिए, हाला कि मैं हमेशे यह समझाता हूँ, अपने users को, अपने subscriber को, अपने students को, जो traders हैं, कि अगर आप market में technical analysis कर रहे हैं, तो आपको जो starting करनी है, वो 30 minute के chart से करनी है, even मैं तो कई आपको आपको समझाना चाहूँगा, जैसे कि मैं आपको निफ्टी का chart दिखाता हूँ, और यह हमारे समने निफ्टी का ही chart है, तो मैं बहुत सीधा-सीधा इसका example देना चाहूँगा, और बहुत सिंपल तरीके से समझाना चाहूँगा कि time frame analysis हमारे लिए क्यों जरूरी हो जाती है, तो हम अभी decently जो हुआ था, निफ्टी में उसके बारे बात करेंगे, तो फिलाल क्या था, हमने देखा, अवर्ली के chart पे हम एक pattern मिला था, जिसको बोलते है, evening star, evening star pattern था, और evening star की हमने जो selling करना start करा था, निफ्टी में वो 18,200 से start कर दिया था, 18,200 से start कर था, अगर वही अगर आप 5 minute के chart देखते हैं, तो 5 minute के chart पे आपको कोई भी evening star, shooting star pattern दिखाई नहीं देता, और अगर दिखाई भी देता, तो बहुस छोटा सा small सा target आपको देखने को मिलता, तो वही मैं आपको कहना हूँ कि अगर आपको analysis करने तो hourly chart पे आप कर सकते हैं, अब आपने देखा कि hourly chart में मैंने analysis करी और hourly के हिसाब से मेरा जो target था, वो almost 18,050 के आशपरस था, तो मैंने 8,200 पे sell कर, 18,050 आया, और मैंने 100,500 पे लिए, market से और मैं खुश हो गया, और मैंने देखा, जी आज तो मैंने पैसे कमा लिए, बट दोस्तों कहना चाहोगा कि time frame analysis अब यहाँ पे काम करती है, वो कैसे मैं आपको बताता हूँ, market में हमने देखा होगा कि market में hold रख सकते हैं, इसके लिए आपको time frame analysis सीखना पड़ता है, और क्या होता है कि, देखे क्या होता है, जब आप trade करते हैं, तो 100-500 point अपने ले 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 तो आपको लगे आजी 20-25 जार पे आगए अगर आपकी quantity ज़्यादा है, और मैं अब यहाँ पे अब यहाँ पे इसको हम थोड़ा समिनिमाइस करेंगे, तो हमने दुबारा से जो sell कराया था, वो इस point पे कराया था, 18,000 के नीचे के हो, क्योंकि यह down trend line के नीचे चल रहा था, और हमने यहाँ पे sell कर गए भी profit इसमें लिया, बट अब यहाँ पे क्या करना है, अब अबरली चार्ट ने तो अपना काम करते हैं, अब आगे कैसे analysis करनी है, उसके लिए फिर हमें time frame change करना पड़ता है, और time frame change करा, फिर हमने क्या करा, इस पर डेली का चार्ट लगा दिया, हमने डेली का चार्ट लगाया, डेली में भी pattern नहीं था, फिर हम वीकली चार्ट पर वीकली चार्ट से जब पूछा तो वीकली चार्ट ने बोला, अरे भाई, 17,700 तो profit book मत करो, 17,700 तो actual में selling का level है, और यहां पर बड़ी quantity में sell कर सकते हैं, क्योंकि यहां से हमारा जो target बनता है, वो बनता है 16,700, तो कहने वाली बात, कौन कहेगा आपको, आपको कोई operator तो call नहीं करेंगा न, कि ये खरीद लो, ये बेचलो, ऐसा नहीं होता, आपको क् तो इसके उपर एक चीज़ में बता देता हूँ, एक वार मैं 2015 में classes दे रहा था, 2015 में offline classes वगरे चलती थी, 15 या 14 की बात कर रहा हूँ, तो मैं student को बढ़ा रहा था, student को मैंने बोला कि भी, देखो market को operators चलाते हैं, तो उनका बड़ा अट-पटा सा उन्होंने question कर रहा है, उनका क्या operator का number मिल जाएगा, बनला लोग क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि operator में को अपना number देता हूँ, मैं उसे call करके पूछो कि भाई ये खरीदू यह यह बेचू, तो कई तो इस तरीके के questions आते हैं, तो मैं आपको बता रहा था, तो मेरे दिमांग में आया, तो मैंने एक्चल में ऐसा होता है, तो operator आपको call नहीं करता है, बट operator जब market में entry करता है, तो मनी निशानिया छोड़ दाता है, वो smart people होते हैं अपनी छाप छोड़ दाते हैं कि वो entry कर रहे हैं, वो कैसे बता चला है, वो candlestick से बता चलेगा, अब हमने यहाँ पे क्या करा, weekly chart देखा किसका, निफ्टी का, अब निफ्टी का weekly chart देखा, और यहाँ पे पैटर्न आता है, जिसको हम बोलते है, dark cloud cover, dark cloud cover candlestick pattern हमें देखने को मिला, किसमें, निफ्टी के weekly chart पे, और यहाँ से एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली, और यहाँ पे 70,700 मार्केट आ चुका है, 16,700 का target हमें weekly chart पे देखने को मिल गया था, वो भी किसमें निफ्टी में, तो फिलाल हमें कहना चाहूँगा दोस्तों कि हमने analysis कब से करी दी, hourly chart देखके हमने sell करना start करा, 18,200 पे, 17,700 पे sell करा, 18,000 पे भी हमने sell करा था, इसके बाद हमने sell करा, जो हमारी level बनता था, वो बनत इसके बाद 17,700 के निचे position short मनाई, तो यहाँ पे भी हमारा sell था, यहाँ पे भी हमारी बड़ी selling थी, और target हमारा 16,700 का है, तो यहाँ पे position short करते हैं, यहाँ पे position short करते हैं, तो आपकी जो average होगी, वो कहा होगी profit पे average, सुना है, अबने profit में average होता है, एक चीज़ आपको ब आप और अपनी quantity बढ़ा रहे थे, तो वो ही चीज़ है दोस्तों, अब आप 18,000 दोसर पे sell करके 17,000 पे profit बुक करोगे, और आप देखो के 1200 points में quantity भी आपकी ज़्यादा है, तो आप यह मानके चलिए, अगर आपके पस 2, 3, 4 lot भी होगे, या 1 lot भी होगा, तो आप कितना पै ज़्यादा है, तो आप ज़्यादा पैसा बना सकते हैं, और फिर से कहना चाहूँगा, आप option के trader है, option में आप कहां कर रहे हैं, और पुटे आपने खरीदी हुई है, और आपके बस अच्छा कासा पैसा है, और quantity में आप खरीद रहे हैं, तो दोस्तों फिर से कहना ज़्यादा है, ज़्यादा है, ज़्यादा है, ज़्यादा पैसे को बड़ा बना सकते हैं, जब आप टाइम फ्रेम अनालीसिस को सीखेंगे, बट फिर से कहना चाहूँगा, दो तो इसको सीखने के लिए आपको बेसिक टेकनिकल अनालीसिस आना चाहिए, टेकनिकल अनालीसिस क्या होता है, उसके बारे में चर्चा करना चाहूँगा, टेकनिकल अनालीसिस सीखने के लिए आप जा सकते हैं, मारी वेबसाइट पे, वेबसाइट है www.chartanalysis.co.in, वहाँ पे इसको सीखने के लिए यूजर अनालीसिस सीखने के लिए, टेकनिकल अनालीसिस सीख सकते हैं, बेसिक टू अडवांस, जिसमें candlestick क्या होता है, chart pattern क्या होता है, time frame analysis क्या होती है, इसके साथ psychology, demand supply, price action, ये सारी चीज़े सिखाई गई है, सिप कहना चाहूँगा, 8,999 का course है, क पहले GST नहीं देता था, अब GST build के साथ आपको मिलेगा, तो साथ-साथ हमारा option का भी course है, और इसके साथ-साथ हमारा कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप combo भी ले सकते है, technical और option का, और technical option आपको पढ़ेगा, दोस्तों वही 18,000 रोपे के आसपर टैप को technical option पढ़ जाएग आपको पर्सनल टैलीगरम चैनल दोंगा, एक तो प्राइवेट टैलीगरम चैनल है, जिसमें 42,000 के आपस पस लोग हैं, जल्दी से जागे टेलीगरम पर लिखे चार्ट अनैलिसिस और पुब्लिक चैनल का भीस्सा बन सकते हैं, इसके साथ-साथ मैं आपको दोंगा प्रा इतना जब्रदस्त है कि आपकी accuracy 70-80% की guarantee मैं दे सकता हूँ तो जल्दी से जाहिए दोस्तों website पे और हां से हमारा course आप purchase कर सकते हैं link नीचे description पे मिल जाएगा तो time frame analysis दोस्तों सीखना क्यों जरूरी है ये फिलाल मैंने आपको nifty में example दिया है बड़ detail में दोस्तों आपको सीखने को मिलेगा हमारे course में क्योंकि basically क्या होता कि जब आपको कुछ सीखनी होते चाप technical सीखे चाप fundamental सीखे चाप option सीखे उसका basic सीखना काफी ज़्यादा जरूरी है और basic अगर आपका मजबूत होगा क्यों कहते हैं कि इमारत जब बनती है तो उसकी नीव foundation बहुत मजबूत होती है जब आपकी नीवी कच्ची रह जाएगी तो जितनी बड़ी इमारत बना लो वो आदमें ढही जाती है तो better यह है कि आप क्या करिए आप अपनी नीव मजबूत करिए और नीव मजबूत करने के लिए आप हमारा course purchase कर सकते है साथ सा कहना चाहूंगा अगर आप एक अच्छे broker को ढूण रहे हैं तो भी broker की link है नीचे description box में आपको मिल जाएंगे उसमें किसी में भी DMAT account बोपार कराएंगे तो भी मैं आपको संडे का webinar lifetime के लिए free of cost दूँगा तो आशा करूँगा आज की वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आती है तो like करे शेर करे चैनल को subscribe करें कोई doubt है क्यों कह रही है तो नीचे देगे number पर contact कर सकते हैं आज के लिए वसे इतना ही दोस्तो धन्यवाद